मैं दिन पर ये सोचता रहता हूँ कि मेरे अंदर ऐसी कौन सी कमी है कि लोग मुझे निकान लही रहे एफट तो मैं पूरा मार रहा हूँ ओफिस से कॉला रहा है इतने टेलेंटेड हो हमारी टीम में काम क्यों नहीं करते मैंने बहुत सार आपकी टीम में ही हूँ आप लोग में से जॉब कौन कौन करता है हाँ उठाओ कोई शरम की बात नहीं मेहनत करो ठीक है आप लोग में से वर्क फ्रोम होम किसका चल रहे है हाँ ये शरम की बात देखो जो लोग तो ओफिस जाने लगें मुझे उनके लिए ठीक फील होता है पर जो जिनका अभी वर्क फ्रोम होम चल रहे हैं उनका लग रहा है क्या सेक्सी लाइफ चल रही है मैं एक चीज़ बता दरू है अगर किसी दिन इनको HR की तरफ से कॉल आगिया कि ओफिस आजाओ पहले इन ही मौत आएगी अब ये इस लायक रहे ने कि अपने पैरों पे चल के ओफिस जा पाए इनके शरीर का निचला हिसा काम करना बंद कर चुका है इनकी छाती पी निशान पड़ चुके है लाटप की ये ये दिन बर बैठकर यही चिक करते रहे थे कि कोविट की नहीं वेफ्स क्यों नहीं आ रही है दोहीं साल की मौच काटनी थी गया ये पीट पे तकिया बांद के काम करने के जो आदत पड़ी हुई गया ये जाहिए नहीं तुमारी आखों में हराम खोरी देख पा रहा हूं और दोस्तों देखो ऐसा नहीं कि वर्क फ्रूम हम काम करना नहीं जाहते हो नहीं पाता है उसके पिछे रीजन हम काम करना चाहते हैं कंपणी उंको पैसे दे प्रॉब्लम ही कि इन्हों नहीं दिन में पचछतर मीटिंग से रख रखी है नॉंसेंस मीटिंग होती है सुबह नौबजे एक मीटिंग होती है जिसका एजेंडा है कि आज हम क्या-क्या करने वाले आज क्या-क्या करने वाले पिछले 15 दिन से मैंने एक काम को हाथ नहीं लगाया मैं बारा बज़े उठता हूं सोके एक बज़े प्रॉपर उठता हूं मैं दिन बर यह सोचता रहत हूं कि मेरे अंदर ऐसी कौन सी कमी है कि लोग मुझे निकाल नहीं रहे एफर्ट तो मैं पूरा मार रहा हूं ओफिस से कॉला रहा है इतने टेलेंटेड हो हमारी टीम में काम क्यों नहीं करते मैंने बहला सर आपकी टीम में ही हूं वो बल रहा है हमें पता है हम पूछ रहे काम क्यों नहीं करते क्योंकि नहीं हो रहा काम यार हराम खुरी भी एक चीज होती है मुझसे नहीं होता काम मैंने अपनी मम्मी को Excel सिखा दिया है कि कब तक चाय ही बनाती रहोगी अब वो चाय और Excel दोनों करके ला रहे हैं सुबर नो बज़ एक मीटिंग होते हैं कि आज हम क्या क्या करने वाले और शाम को आठ बज़ ली मीटिंग में हम ये बता रहे होते कि नहीं कर पाए कहां से कर पाएं पूरा दिन मीटिंग में ही चला गया और जो सुबर जो मीटिंग है ना वो तुम्हारे मैनेजरों पता है कि ये हराम खोर एक बज़े सपहले नहीं उठेंगे तो उसने अलाम सेट कर रहा है वो अलाम है सुबर नौबज़े मीटिंग वो अलाम है सुबर नौबज़े वो पहुँच आ था कि कैमरा क्यों ने आन कर रहे तुम लोग पहलो ने कैमरा उन उसने खुद कैमरा ने यॉन किया हुए उसके ओडियो से फ्लश की आवाजे आ रहे हमारी फटी ये ने कैमरा उन कर ले थोड़ी देर में सबका कैमरा उन होता है अचानल इस एक बंदा उसमें चिला रहे कि सार आपने अपने माथे पे तीर का टैटू बनवा लिया हमें तो पता नहीं चला तो मैनेजर बोला अबे वह करसर है अंधे ये पूरा माउस हिला के चेक कर रहे है ओ माई बैट आपका रंग थोड़ा दबा हुआ है न आप दोगा हमेशा एक स्क्रीण से एक बंदा चिला रहा है सर आप मूट पे हैं आवाज नहीं आ रही मूट वह खुद मूट पे है उसका मुख अलिए से सिद्ख रहे बस और एक स्क्रीन होती है जहाँ से पता निर्ण ग्यूं बंफट निकी हवा जया रहे उसका घर पता नहीं कहुंसा इरान, इराक, गाजा पटी में उसका घर है उसका घर लॉंचर गिर रहे उसको मुट करने के चेकर में तुम मैनेजर को मुट कर दे रहे हो अब मैनेजर अलग चिला रहे मैनेजर अलग से कॉल करे बोला रभी काम क्यों नहीं उपा रहा है कहां से काम हो पाएगा अभी भी मैं मीटिंग में ही हूँ हम एक मीटिंग में डिसकस करें कि दूसरी मीटिंग में क्या करेंगे हमारा एजेंड नहीं क्लियर हो पा रहे एच आर को इन सब चीजों से कोई मतलब नहीं उसने सब को मेल भेज रखा कि आज मैंका बड़े है चलो पाटी चलो चलो तुम अपना कामधांदा छोड़ के मैंका बड़े मनाने जा रहा हूँ मैंक हमारे ओफिस का वो इंप्लॉई है जो पैदा होना भी डिजर्ब नहीं करता हूँ मैंने मेट्रो के नीचे पीटा था मैंक और मेक शेर करता हूँ ओफिस खुलने के बाद फिर पीटने वाला यह क्यों है ओफिस में समय नहीं आता है यह आता है और कुछ-कुछ करके चला जाता है यह क्या काम करता आज भी रहस्य बना हुआ है आप पावर बैंक खरीते हो मोबाइल का बैटरी चाषर्ग कर निग ले कुछ पावर बैंक मोबाइल का ही बैटरी चूस लेटे है यह वही है यह यह क्यों है यह इंटर्वी के लाया था है HR पास HR ने बला मैंक आप कमफटेबल हो जाओ यह जूता तो खोल के बैठके कि जब जूइनिंग टाइम तुमने बोला था कि इतनी सैलरी कैश इन हैंड मिलेगी तो एकाउंट में क्यों भेज़ दे रहे हो मैं पागल हूँ हर मैंने थैला लेकर आ रहा हूँ ओफिस के ओफिशल मेल की रिप्लाई में हूं कौन लिखता है हमने पूरे ओफिस के लिए कैप की सर्विस प्रोवाइड करें कि सारे लोग आ जाये कैप से इसकी कैप हमने दो दिन में बंद करवा दी क्योंकि घूमने निकल जा रहा थी ड्राइवर को फसा रहा भरी शिकेश चलते एक रुपए का काम नहीं करना लेकिन क्वेरी इसके नाम पर लोगों से इंप्लॉई से घटिये सवाल करना अब एक लड़की इंटान आई थी उसने हाथ में गिटार का टैटू बानवा रखा उसको टोक रहा है कि ये खजवाने वो बज़ता भी है क्या मुझे एक दिन बोला है कि मुझे लड़किया अच्छी लगती हैं मैंने बोला नाइस गुट फॉर यू बोला मैं लेस्बियन तो नहीं हूना पता नहीं क्या है भावी पता नहीं क्या है थी हार ओफिस में एक दो इंप्लोई ऐसे हो तो जिन्हें तुमारा कुछ नहीं ब अन्थ काम करने के मूड़ से मेरे को मैंने सामने ही दिख गया दो भू statिर आपको хорош TIM इनी कर नहीं तो तुमको जो बोलना है बोलो बार भाग जड़े यहां सके। और वही मुझसे गल्दी हो गई क्योंकि अब यह मुझसे फ्रेंक हो चुका है। अब यह घटी है सवाल कभी भी कर ले रहे। तुमको बोल रहे कि ऑफिस की कॉफी में जहाग बहुत जादा नहीं आ रहा। कहीं है लोग इसमें निर्मा तो नहीं डाल रहे। मैंने बोला एक तो मेरे कुवापा सर बोलना चालू कर दो तो तुमकि ऐसा मेरे भाई होता दोड़ा दोड़ा के मारता। बोल रहा मुझे पियर्स साबुन से नहाना बहुत अच्छा लगती है। एकदम टॉफी जैसा दिखता है। पर खाने में तो बहुत ही विकार है। तु साबुन खा रहा है। बोला पियर्स तो फिर भी टीके, रिन तो बहुत ही वाही आती है। यह बोला, देखो भाई, इंगली शीकनी का फाइदा ता है। अब पहले में क्या है? फ्लाइट पे एर होस्ते से पानी नहीं मांग पाता। मैंने बोला, अब मांग ले थे हो? बोला, हाँ। मैंने बोला, कैसे? बोला, एए… एक रुपए का काम नहीं करना, एक रुपए खर्च नहीं करना, वज बातें बड़ी-बड़ी करना है। मैंने बोला, ब्रो, समोसा खने चलते हैं। मैंने बोला, मन नहीं है, तेल बहुत जादा हुदा उसमें। मैंने बोला, मैं खिलाओंगे। तो बोला अच्छा चल दुकान पहुचे समोसवाला एलफ फ्राउंड कर रहा था कि सर हमारा समोसा बेस्ट है हम चालीस साल से समोसा बना रहा है उसको बोल रहा है आज वाला देना देखो हमारा एक basic human nature होता है कि तुम कुछ खा रहे हो पी रहे हो और कोई दोस्त आता हुए तुमरे कोई जानने वाला दिख जाए तो तुम उफर कर देखो और यह रामजाद ही खाने लग जाए यह वही बंदा है मैं cold रैंग पी रहा था मेरे को महंग सामने दिखा यहाः करने के लिया कि ек эфф क्यो नहीं offer किया भी नहीं था मैना आधिच जगा Palette और मेरेको वापस काएरा रहा बोले आपको पता है समस्म ट्لى टॉलेट ख्लीनर मिला होता है और हम लेक्ट काश इसमें मिला होता है। मेरा सपना है तो मेरा मुझे जाग निकलते हुए देखा। एक दिन बुल रहे कि रिशी केश घूम में चलते हैं। सुने वहां लैंड स्लाइड हो रहा है। रूम सस्ते हैं। हर ओफिस में एक डिपार्टमेंट होता है HR का HR का बेसिकली एक काम है कि उसे ही फिगर आउट करने कि उसका काम क्या है। मैं तुम्हें एक चैलेंज देता हूँ, अगर तुम्हेरे दर दम है HR से काम निकलवा कि दिखा दो मुझे दो दिन की चुट्टी चाहिए। अगर पांच साल बाद आपने आपको कहां देखते हो। अर भेंचो दो दिन की चुट्टी चाहिए। इनका मोटिवेशन खतम ही नहीं हो रहा। कि कंपणी बारेम क्यों नहीं सोचते। संड़े की दिन घर क्यों चले जाते हो। मैंने बहुत पेंदे दो बहुत भाग जो यहां से। मैंने बहुत कुछ तो होगा है वो ड्रॉर खोलो उसमें जंडूबाम होगा निकालो और यहीं रगड़ दो मेरे। तुम काम मांगनी जो रहा है तुमको काम अलग से पकड़ा है यार। पूरे हफते पूरे महिने इनको मौत आए इनसे एक काम नहीं हो पा रहा। पर जिस दिन ओफिस में कोई इवेंट होता है उस दिन HR की एनरजी देखो। पता नहीं कौन सा चौन प्राच चाट लेते हैं। कि दोस्तों। आज है Fun Day Friday। आज हम Fun करेंगे। और Fun करने के लिए प्रॉपर PPT बना रखी। कि Fun कैसे करना है। प्रॉपर टीम स्वाट रखी। कि यहे टीम चहिया चहिया चहिया। और यहे टीम O.O.A. खेलो अंताक्षरी। तुम्हारा पास कोई option है निम्मू बना के अंताक्षरी खेल को। और मैं एक सी बता रहा हूँ। तुम चाहे कितना अपी नुसरत फटली खान सुन रहा। जिम मौरिसन बॉब मार्ले। कोक स्टूडियो। अंताक्षरी खेलते टाइम तुम्हें जहां टूगाने ही आदाएंगे। कि माई रहे माई। मुंडेर पे तेरे बोल रहा है कागा। गा से गा से टिक टिक वन टिक टू। तीम O.A. के फटगा से गाना है। गोरी है कलाईयां। ला दे मुझे हरी-हरी चूडियां। और ये लॉंडे का रहा है। उनको बस गयसे गाना जा रहा है। लड़के ऐसे खुटने तोड़के बैट जारे हैं कि पैरों में बंधन है, पाइलन मचायश हो। बस के फटगी कि इतिनी एनर्जी अगर ये लोग काम में लगा लेते हैं। तो पिछले तीन महिने से मेरी कंपनी जो घाटे में जा रही है। और अगले महिने जिसे मैं बंध करने का सुच रहा ह। कुछ तो फायदा हो जाता है। हमारे ओफिस में ऐसे सी चीजे करवा हैं जिसके एक्चुली कोई मतलब नहीं, इवेंट के नाम पर। जैसे मेरे ओफिस में एंटी डिप्रेशन सेमिनार करवा रहा है। दिवाली के दिन। तुम्हें इस समझ में क्यों नहीं आ रहा कि हमें डिप्रेशन क्यों है। अगर ही आज तुमने छुट्टी दे दी होती है। तो मैं कहीं जाके बंप अठाके भोट रहा तो गोबर फसाके। सब क्या अपने तरीकों तो फ्रस्रेशन निकालने। पर मैं अभी जूम कॉल्पेंट के साथ बैठके एक्सरसाइज कर रहा हूं। वो बला है सांस उपर लो, सांस नीचे लो, अच्छा लग रहा है। नहीं अच्छा लग रहा है। हमको छुट्टी चाहिए। मुझे करवाचाओत की छुट्टी चाहिए। मैं रहा हूंगा। हम छुट्टी के भूखे हैं। हमको छुट्टी नहीं मिल रही है। मैंको छुट्टी मिल जाती है। मैं गया चारपंस मुझे दो देन के चुट्टी चाहिए। चाहिए बला, फक आफ। उसने वही खून की उल्टी कर दी। कि देखो मुझे तो कैंसर है। स्टेज सिक्स। उसका मैनेजर में खड़ा बला। ओहो, कैंसर ही हो गया। एक प्रोजेक्ट रह गया है। देख लो इसी वीकेंड हो पाए। तुमारी चीता ठंडी होने से पहले। उसको सच में हार्ट एटेक आगया। मेरा सपना पूरा हो गया। यही तो मचा रहा था। ऑफिस में ऐसे-इसी चीजे करवा रहा है। जिसे एक चीज और करवा रहा है। इनको हर महीन एक बंदे को ओड़ देना है Employee of the Month। इनको लगता है इससे ना जोश बना रहता है इनको समय नहीं रहा कि सिर्फ वही आदमी खुश है जिसको award मिल रहा है। बाकि सब किसो लग रही होती है। कि इस चूतिय को भी मिल गया यार। हम यह इतने साल से जहक मरा रहा है। और इनके लिए पता है बेस्ट employee कौन है। वो बंदा जो रात के दो बज़े बिन का reply कर से। कि यह जाकता रहता दिन रात हमारे लिए। इस चकर में मैंक जीत रहा है। क्योंकि हराम जात है दिन भर सोता रहता है। यह दिन भर सोता है। और रात में लड़कियों के inbox में जाके हे सोई नहीं तूं। एक चीज और करवा रहे हैं ऑफिस में जिसका नहीं है टीम बिल्डिंग एक्टिविटी टीम बिल्डिंग एक्टिविटी में इनका एजेंडा यह है कि दो अलग-अलग टीमें जिनको एक दूसरे से कोई मतलब नहीं वो अपना काम करें इनकी आपस बाते करवाओ सुख तुख बाटे सुख कहा है इस ओफिस में हम बस दुखी बाट रहे एक बोला भाई मुझे तो छेवे तक बिठा कर रखते हैं मैंने बला छेवे तो काफी जल्दी अरे सुख छेवे तक बिठा कर रखते है और टीम बिल्डिंग एक्टिविटी की नाम पर हमें दस साल से जिम कॉर्बेट लेके जा रहे कि को अहीं दिलिस नजदीग पढ़ता है और वहां पर भी जाकि मैनेजर को ग्यान देना है कि शेर जब चार गदम पीछे जाता है तो इसका मदले यह नहीं कि वह पीछे जा रहा है अच्छा हम अंधे हैं हम इतने सालों जिम कॉर्बेट जा रहे हमको एक भी शेर नहीं दिखाई दिया हमको आप खाली डेढ़ हजार हिरन दिखाई देर बस पेड़ पे देख रहे हैं तो बंदर बैठे हैं बंदर हमें देख रहे हम बंदर को देख रहे हम बंदर से नजर नहीं मिला पाथ वापस घूम के देखा वापस डेढ़ जा रहे हिरन ही हिरन हिरन किसी ने कॉप्य पेष्ट कर दिया उठाई मुझे लग रहा है वहाँ शेर है पर इतने हिरन देखके उसकी भी फट गई वो कहीं बंदरों के साथ बैठके केला खा रहा है कि भाई बहुत हारामी हो गए हिरन यार कल मेरा पूछ उखाल के भाग गया था हम इतने सालोस जिन को और बेट जा रहा है हमको एक भी शेर नहीं दिखाए दिया पर वहाँ जो उपर बंदर बैठे ना उनको चूतिय दिखाए दे जा रहा है कि ये फिर आगे गुड़ गाओं सके ये हर साल आ जाते है जुंड बना के पता नहीं कौन सी इनकी अम्मा का खजाना गड़ा हुए है हम आरो कि ला फेक के मार बंदरों का आम मूड धराब कर रहा है मैं अंक बिस्किट खरीद रहा था मैंने बला बिस्किट क्यों बला मालो शेर दिख गया मैंने बला वो शेर है शेरू नहीं और तुझे पता होना जाए कि शेर बिस्किट नहीं खाता हूं बला हाँ भाई इसलिए तो मैंने टाइगर बिस्किट करीदा है